नमस्कार, Evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं।
झारखंड में पंचायत चुनाव की सुगबुगाहट शुरू। झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। बता दें, विधि व्यवस्था और सुरक्षा को लेकर पुलिस रिपोर्ट तैयार कर रही है। वहीं चुनाव चिन्ह की अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। साथ ही मतदाता सूची का प्रकाशन भी कर दिया गया है। बता दें, ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि इस साल छठ पूजा के बाद चुनाव पर कोई फैसला हो सकता है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर विधि व्यवस्था और सुरक्षा के लिए पुलिस विभाग से विभिन्न बिंदुओं पर रिपोर्ट मांगी है। जानकारी के अनुसार राज्य निर्वाचन आयोग के निर्देश पर पुलिस निर्वाचन क्षेत्रवार मतदान केंद्रों की संख्या, मतदान केंद्र के भवनों की संख्या, बूथ की संवेदनशीलता, अति संवेदनशीलता और सामान्य होने को लेकर रिपोर्ट तैयार कर रही है। झारखंड सरकार तेरह सौ पंचानवे पदों पर जल्द देगी नौकरी। झारखंड की पंचायतों में विकास को गति देने वाले खाली पदों को 10 दिनों में भर दिया जाएगा। बता दें, पंचायती राज विभाग कनीय अभियंताओं और कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायकों के तेरह सौ पंचानवे पदों पर अभ्यर्थियों को अनुबंध पर रखने के लिए उनका पैनल तैयार कर रहा है। इसमें 526 कनीय अभियंताओं और आठ सौ उनहत्तर कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायक के पद हैं। पैनल के तहत उन्हें कार्य दिए जाएंगे। बता दें, पंचायतों को निर्देश भी दे दिए गए हैं। कर्मियों के बीच कार्य बंटवारे को लेकर खाका तैयार है। पोस्ट कोविड मरीजों में स्टेरॉइड से समस्या। पोस्ट कोविड मरीज में हड्डी रोग संबंधित समस्या बढ़ी है। बता दें, कोरोना संक्रमण के दौरान स्टेरॉइड का अधिक इस्तेमाल करने से हड्डियां कमजोर हुई है। ऐसे में ओस्टियोपोरोसिस मरीज की समस्या और भी बढ़ जाती है। बता दें, हड्डियां कमजोर होने से फ्रैक्चर होने की संभावना अधिक बढ़ जाती है। रांची के अस्पतालों में ऐसे कई मामले देखने को मिले हैं जिन्हें पोस्ट कोविड की समस्या थी और ओस्टियोपोरोसिस भी था। ऐसे मामलों में उनकी हड्डियां पहले की तुलना और कमजोर हुई है। ओरमांझी सिकंदरी गोला रोड पर धान रोपनी। ओरमांझी सिकंदरी गोला रोड गड्ढे में तब्दील हो गई है। बता दें, वाहनों को आने जाने में काफ़ी परेशानी हो रही है। स्थानीय लोग खासकर बाइक सवार दुर्घटना के शिकार हो रहे हैं। इससे नाराज स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने जिला परिषद सरिता देवी के नेतृत्व में सड़क में बने गड्ढों में धान रोपनी की। इससे ओरमांझी गोला धनबाद रोड में वाहनों की लंबी जाम लग गई। बता दें, नाराज ग्रामीण सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी कर रहे हैं। स्थानीय पुलिस भी मौके पर पहुंच गई है।
बायोगैस प्लांट के लिए सड़क की जमीन देने से इनकार। झीरी में कचरा निष्पादन के लिए प्रस्तावित गेल इंडिया के कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट के लिए बनने वाली सड़क के लिए ग्रामीणों ने जमीन देने से इनकार कर दिया है। नगर निगम महीने भर से सड़क के लिए जमीन उपलब्ध कराने की कोशिश में जुटा था। बता दें, ग्रामीणों को मनाने की कोशिश चल रही थी मगर नाकाम रही। ग्रामीणों का कहना है कि वो सड़क के लिए तभी जमीन देंगे जब नगर निगम बायोगैस प्लांट में मुआवजे के साथ ही उन्हें स्थानीय नौकरी भी दे। बता दें कि इस संबंध में ग्रामीणों के साथ चल रही नगर निगम के अधिकारियों की वार्ता खत्म हो गई है। दिसंबर में गोमो होकर चलने वाली आनंद विहार व अमृतसर की ट्रेन रद्द। बरसात की विदाई के साथ रेलवे ठंड की तैयारी में जुट गया है। बता दें, उत्तर भारत में पड़ने वाली कड़ाके की ठंड और कोहरे की आशंका को देखते हुए रेलवे ट्रेनों के आवागमन में कई फेरबदल कर रहा है। इसी निमित्त रेलवे ने गोमो होकर चलने वाली संतरागाछी आनंद विहार स्पेशल और टाटा अमृतसर जलियांवाला बाग स्पेशल को दिसंबर में रद्द करने की घोषणा की है। रांची यूनिवर्सिटी में शुरू होगा फिजिकल एजुकेशन। बीपीएड और एमपीएड की पढ़ाई करने के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, उन्हें अब इसके लिए राज्य के बाहर नहीं जाना होगा। रांची विश्वविद्यालय में फिजिकल एजुकेशन का इंटीग्रेटेड कोर्स शुरू होने जा रहा है। बता दें, राज्य के किसी अन्य विश्वविद्यालय में फिजिकल एजुकेशन में स्नातक और स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम उपलब्ध नहीं है। सिर्फ विनोबा भावे विश्वविद्यालय के अंतर्गत रामगढ़ कॉलेज में इसका एक वर्षीय डिप्लोमा कोर्स है। रांची विश्वविद्यालय में यह पाठ्यक्रम वोकेशनल कोर्स के अंतर्गत संचालित होगा। डायन प्रथा उन्मूलन के लिए लोहरदगा से जागरूकता रथ रवाना। समाज कल्याण विभाग लोहरदगा की ओर से जिले में डायन प्रथा उन्मूलन के लिए प्रचार रथ को रवाना किया गया है। बता दें, डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने समाहरणालय परिसर से सभी प्रखंडों के लिए प्रचार रथ को रवाना किया। इस प्रचार रथ के साथ कला दल का जत्था भी अगले सात दिनों तक रहेगा, जहां कलाकारों द्वारा डायन प्रथा उन्मूलन के लिए लोगों को जागरूक किया जाएगा। बता दें, यह प्रचार रथ पाँच अक्टूबर को भंडरा, छः अक्टूबर के कैरो, सात अक्टूबर को कुड्डू, आठ अक्टूबर को स्नेहा, नौ अक्टूबर को किसको और दस अक्टूबर को पेशरार प्रखंड में मौजूद रहेगा। भेड़िया अभ्यारण्य में दिखा भेड़िया। झारखंड के लातेहार जिले के वन क्षेत्र महुआ डांड के जंगल में भेड़िया दिखने लगे हैं। बता दें, वन विभाग के द्वारा लगाए कैमरे में इसकी तस्वीर कैद हुई है। महुआ डांड अभ्यारण्य भेड़िया का प्रसव क्षेत्र भी है। बता दें, वन विभाग के द्वारा लगाए कैमरे में भेड़िया के प्रसव की पुष्टि हुई है। इन दिनों भेड़ियों को जंगल में भ्रमण करते अक्सर देखा जा सकता है।
वीडियो जर्नलिस्ट बैजनाथ महतो का निधन। झारखंड की राजधानी रांची के सदर थाना क्षेत्र की तिरिल बस्ती में जानलेवा हमले में गंभीर रूप से घायल वीडियो जर्नलिस्ट बैजनाथ महतो की मौत हो गई। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत अन्य लोगों ने इनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। आपको बता दें कि पिछले दिनों बैजनाथ को बेहोशी की हालत में तिरिल तालाब के पास लोगों ने पड़ा देखा था। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई थी। इसके बाद रिम्स में इलाज चल रहा था। पश्चिमी सिंहभूम के आठ गांवों के लोग करेंगे पंचायत चुनाव का बहिष्कार। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंदगांव प्रखंड की हुडंगदा पंचायत की विजय नदी पर पुल निर्माण को लेकर परसाब हाल के ग्रामीणों ने पंचायत चुनाव के बहिष्कार का निर्णय लिया है। बता दें, पुल निर्माण को लेकर सिकंदर जामुदा के नेतृत्व में लोगों ने नदी किनारे धरना प्रदर्शन भी किया। सिकंदर जामुदा ने कहा कि पुल निर्माण को लेकर आठ गांव के लोग पंचायत चुनाव का बहिष्कार करेंगे। झारखंड में चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाला में आरोपी आर के आनंद रांची कोर्ट में किया सरेंडर। झारखंड में चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाला मामले के आरोपी आर के आनंद ने सोमवार को रांची की अदालत में सरेंडर कर दिया। बता दें, पिछले दिनों उन्होंने अपने ऊपर दर्ज एफआईआर को निरस्त करने की मांग की थी, लेकिन झारखंड हाई कोर्ट से उन्हें बड़ा झटका लगा था। अदालत ने उनके ऊपर दर्ज एफआईआर को निरस्त करने से इनकार कर दिया था। आपको बता दें कि चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाला मामले की जांच एसीबी कर रही है। कोल इंडिया को 2020-21 में 18,000 करोड़ से ज़्यादा का मुनाफा। कोल इंडिया के करीब 2.45 लाख कर्मियों के बोनस मुद्दे को लेकर बैठक सोमवार को दिल्ली में होगी। बता दें, बैठक में हिस्सा लेने के लिए मजदूर यूनियनों के प्रतिनिधि दिल्ली पहुंच गए हैं। दिल्ली के स्कोप कॉम्प्लेक्स स्थित कोल इंडिया के कार्यालय में दोपहर दो बजे से बैठक है। बता दें, बैठक में कोल इंडिया के परफॉर्मेंस लिंक रिवार्ड के मुद्दे पर बात होगी। गौरतलब है कि बोनस के मुद्दे पर निर्णय कोल स्टैंडर्डाइजेशन कमेटी की बैठक में होती है। इसमें चारों मान्यता प्राप्त ट्रेड यूनियनों के साथ साथ कोल इंडिया के वरीय अधिकारी शामिल होते हैं। रांची रेल मंडल के 42 स्टेशनों पर लगेंगे सीसीटीवी कैमरे। रांची रेल मंडल के सभी 42 रेलवे स्टेशनों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। बता दें, इसके लिए लगभग 500 कैमरों को इंस्टॉल किया जाएगा। सभी स्टेशनों पर वर्ष 2022 तक सीसीटीवी कैमरे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। इस संबंध में रांची रेल मंडल के सीनियर डीएससी प्रशांत यादव ने बताया कि यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। सभी स्टेशनों पर चरणबद्ध तरीके से सीसीटीवी कैमरे लगाने का लक्ष्य रखा गया है।
एससी एसटी को कर्ज देने में बैंक नहीं दिखा रहे रुचि। झारखंड में एससी एसटी को बैंकों से मिलने वाले कर्ज में लगातार कमी आ रही है। बता दें, राज्य स्तरीय बैंकर समिति की छिहत्तरवीं बैठक में जारी आंकड़ों की माने तो 31 मार्च तक राज्य के इक्कीस सौ पचास लाभुकों में से एससी एसटी वर्ग के तीन सौ उनसठ युवा उद्यमियों को ही कर्ज दिया गया है। इसके तहत कर्ज पर 35 से 40 प्रतिशत तक अनुदान मिलता है। बता दें, राज्य में डेयरी, फिशरीज, खाद्य प्रसंस्करण, बागवानी और पोल्ट्री के क्षेत्र में काफ़ी संभावनाएं हैं, लेकिन आंकड़े दर्शाते हैं कि बैंक इस क्षेत्र में काम कर रहे अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के उद्योगों को सहयोग नहीं कर रहे हैं। धन्यवाद।